हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं एक नई रेसिपी, नॉनवेज ब्रेड पकोड़े की रेसिपी। एकदम नए तरीके से इसको कैसे बनाना है तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 500 ग्राम मटन मीट लिया है और इसको मैंने बारीक पीस लिया है। आप चाहें तो सिल पे या फिर मिक्सी में इसे बारीक पीस लें या फिर आप शॉप पे ही इसको पिसवा सकते हैं। तो अब इसको मैंने साफ़ करके धो लिया है और इसमें अब हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज का पेस्ट जो मैंने पहले ही बना लिया था, और दो चम्मच हम इसमें डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और दो चम्मच इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर। अब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, देखिए, और डेढ़ चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। और नमक आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ एक चम्मच डाला है। और एक बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। और अब इसको हम खूब अच्छे से मिला लेंगे। इन सबको खूब अच्छे से मिला लेना है। आप मटन मीट की जगह बफेलो मीट या फिर चिकन भी ले सकते हैं, उसके भी आप ब्रेड पकौड़े बना सकते हैं, तो बहुत ही टेस्टी बनेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, देखिए, और इसको खूब अच्छे से मिला लेंगे। और अब इसको हम रखेंगे गैस पर, ढक्कन लगाएंगे और गैस पर रख देंगे और तीन सीटी लगा लेंगे। तो देखिए तीन सीटी लग गई हैं और इसकी गैस भी निकल गई है कुकर की। तो अब इसके ढक्कन खोल के देखेंगे हम कि हमारा जो ये कीमा है ये अच्छे से बना है या नहीं। तो अभी हम इसको पानी सुखाएंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी हींग डाली है मैंने। और इसमें अब हम डालेंगे हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया। यहाँ मैंने चार हरी मिर्च ली थी, उसको बारीक कट कर लिया था। हरा धनिया की पत्ती डाल देंगे और अब इसको हम थोड़ा भून लेंगे। कीमे को अच्छे से भून लेना है हमें मीडियम फ्लेम पर। देखिए कीमा अच्छे से भुन गया है, आपको दिख रहा होगा कितने अच्छे तरीके से ये भुन गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब तक हम ब्रेड पकौड़े के ऊपर की कोटिंग के लिए यहाँ मैंने बेसन लिया है, ये बेसन मैंने 200 ग्राम लिया है। अब इसमें डालेंगे छोटा आधा चम्मच हम लाल मिर्च पाउडर, छोटा ही आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं। छोटा आधा चम्मच से भी कम हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे गरम मसाला पाउडर और इन सबको खूब अच्छे से मिला लेंगे। हमें इसे अब एक स्मूथ सा बैटर तैयार करना है, तो उसके लिए हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसे खूब अच्छे से हमें फेंट लेना है। देखिए इस तरीके का हमने बैटर बना लिया है। इसकी कंसिस्टेंसी देखिए इतनी ही रखनी है हमें। अभी बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है और इसको अब हम ढक देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, ढककर ऐसे ही रख देंगे।
देखिए पंद्रह मिनट बाद हम चेक करेंगे, बैटर बिल्कुल रेडी है अब। और ये देखिए ये कीमा है, ये भी ठंडा हो गया है। और हमने इधर गैस पर कढ़ाई भी रख दी थी और उसमें हमने ऑयल रख दिया था, तो ऑयल भी गर्म हो गया है। तो अब हम फाइनल प्रोसेस पे चलते हैं। तो यहाँ मैंने लिए हैं छः सात ब्रेड और अब इस किनारी वाले गिलास से हम इसके ब्रेड का जो है बीच का हिस्से को कट करेंगे। देखिए इस तरीके से बीच में, बीच वाले हिस्से को निकालेंगे। ऐसे गिलास को हमें रखना है इसके ऊपर और देखिए इस तरीके से निकाल लेना है। आपके पास जो भी गिलास हो या कोई ढक्कन हो जो जिस पे किनारी सी बारीक किनारी होती है तो उससे इस तरीके से ही निकल जाएगा इसी तरीके से। अब हमें इसे निकाल लेना है और ये जो हमारा ब्रेड का एक्स्ट्रा जो बचा है इसको हम बाद में यूज़ कर लेंगे किसी भी उसमें। अब इस पे हम थोड़ा सा कीमा रखेंगे। देखिए इस तरीके से, ज़्यादा नहीं रखना है हमें, इतना ही रखना है। और अब इसके ऊपर एक और हम ब्रेड का ये पीस रखेंगे जिसको हमने कट करा है। और अब इसी तरीके से हम दो ब्रेड और तैयार कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें दो और तैयार कर लेने हैं। तो हमने ये देखिए तीन तैयार कर लिए हैं। अब इसके ऊपर से हम इसकी कोटिंग करेंगे बेसन की, ऊपर से हमें कोटिंग करनी है। इस बात का ध्यान रखना है कि बेसन में हमें इसको डिप नहीं करना है। अगर हम इसे डिप करेंगे तो ये पूरा इसमें ही रह जाएगा और ये जो कीमा है वो अलग हो जाएगा, ब्रेड अलग हो जाएगा। तो इस तरीके से हमें हाथ पे रखकर और इस तरीके से बेसन की कोटिंग करनी है हमें। और अब इसको हम कढ़ाई में डाल देंगे। देखिए अब फिर अब हम दूसरे ब्रेड को इसी तरीके से कर देंगे जैसे हमने पहले वाले को करा है। और ऐसे ही हम तीनों ब्रेड कढ़ाई में डाल देंगे। और गैस की फ्लेम हमें यहाँ मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम पर हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। जब तक ये दोनों तरफ से खूब अच्छे से फ्राई नहीं हो जाते जब तक हमें इन्हें फ्राई कर लेना है। देखिए अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। देखिए ये एक तरफ से फ्राई हो गए हैं, अब इनको हमें पलट देना है। जब तक हमें ये एक तरफ से फ्राई ना हो जाए हमें इन्हें बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। तो एक तरफ से फ्राई हो गए हैं तो हमने इनको दूसरी तरफ पलट दिया है। तो अभी हम इन्हें और फ्राई करेंगे। देखिए ऐसे ही पलट देंगे। अभी हम इन्हें दूसरी तरफ से फ्राई कर लेंगे। ऐसे ही पलटते हुए दोनों तरफ से हमें अच्छे से इन्हें फ्राई कर लेना है। देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे। तो देखिए कितने बढ़िया हमारे ये ब्रेड पकोड़े बनकर तैयार हुए हैं एकदम नए तरीके से।
कितने बढ़िया बने हैं। अब इनको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम और भी बना लेंगे। और देखिए मैंने दो ब्रेड पकौड़े इस तरीके के बनाए थे तिकोने। मैं आपको इसको देखिए कट करके दिखाऊंगी कि आप चाहें तो इस तरीके से बनाएं, चाहे उस तरीके से बनाएं, गोल तरीके से। एक गोल वाले को भी कट करके दिखाया है। आप बताएं हमें कौन से आपको पसंद आए हैं। और आप भी इस तरीके से एक बार घर पर ज़रूर बनाएं ब्रेड पकौड़े और ग्रीन और रेड चटनी के साथ सर्व करें। बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये चटनी के साथ। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.